अनुष्का शर्म और श्रद्धा कपूर ने सोशल मीडिया पर शुरू कर दी है मोहिम पॉदी आनिमल राइट्स अनुष्का शर्म और श्रद्धा कपूर लोगों को बताने की कोशिश कर रही है कैसे कुछ दिनों के लॉक्टाउन की वजए से हर कोई डिप्रेशन से लेकर अन्जाइटी का शिकार हो रहा है ऐसे में जू और सिर्कस के केज में रहने वाले जानवरों को कैसा लगता है और अब अनुष्का शर्मा ने हाल ही में अनिमल बूटालिटी के वाइरल हुए एक विडियो पर स्ट्रॉंग रियाक्शन देते हुए लिखा है आई विश देया पनिष्ट अप्ली फर दिस वही श्रदा कपूर ने राजस्तान के गाउं के लोगों की तारीफ की है for helping animal in this scorching hit श्रदा कपूर ने अपने ट्वीट में लिखा इससे पहले श्रदा कपूर ने अपने इंस्टा हैंडल पर एक विडियो को शेर करते हुए caged animals और उनकी plight पर लिखा इस lockdown के दौरान हमें से बहुत से लोग चिंतित और पराधीन महसूस कर रहे हैं कल्पना कीजिए कि आपको अपने परिवार और घर से दूर रखा जाए तथा अपने पूरे जीवन काल के लिए जेल में बंद कर दिया जाए तो आपको कैसा महसूस होगा जानवरों में हमारी तरह भावनाई होती हैं अपने प्राक्रतिक आवास और परिजनों से अलग होने पर वो उदासीन हो जाते हैं हम ये क्यूं माने के हमें उनकी स्वतंतरता छीनने का अधिकार हैं अनुष्का शर्मा ने भी एक elephant की तस्वीर को शेर करते हुए एक emotional post लिखा Not even a hundred days of lockdown and all of us are complaining about feeling anxious, depressed or simply unwell. We speak about our desires to roam free because we feel caged. Remember your current state the next time you visit a zoo, a circus or any other established that keeps animals caged. We are all guilty of visiting these places but somewhere down the line this has to stop. They weren't born for your entertainment. They have a life just like you. Keeping a life caged for your entertainment is too unfair. Every voice matters. They feel the anxiety too. They feel the same trauma you feel when you are caged. That added with a thousand people irritating them by invading their private space. Make a choice. It counts. Well, Anushka Sharma and Shraddha Kapoor के ये मोहिम काबिले तारीफ है. क्योंकि इस lockdown के बीच घर में बंद रहकर हर कोई realize कर पा रहा है कि caged animals किस तरह से feel करते होंगे. Watch E-Town News Monday to Friday at 9.30 p.m. only on Zoom.